सीटेट जुलाई 2022 नोटिफिकेशन जल्द। जाने एग्जाम पैटर्न व अन्य डिटेल। सीटीईटी एग्जाम एक वर्ष में दो बार आयोजित किया जाता है। एग्जाम जुलाई में, जबकि दूसरा एग्जाम दिसंबर में होता है। सीटीईटी दिसंबर 2021 का रिजल्ट 9 मार्च 2022 को जारी किया गया था। इसमें चार लाख पैंतालीस हजार चार सौ सड़सठ अभ्यर्थी पास हुए थे। सेंट्रल ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन की तरफ से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटीईटी 2022 जुलाई एग्जाम का नोटिफिकेशन बहुत जल्द जारी किया जाएगा। माना जा रहा है कि अप्रैल में सीटीईटी जुलाई 2022 के लिए आवेदन शुरू हो जाएंगे। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद इच्छुक और योग्य अभ्यर्थी ctet.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकेंगे। बता दें कि सीटीईटी एग्जाम एक वर्ष में दो बार आयोजित किया जाता है। एग्जाम जुलाई में, जबकि दूसरा एग्जाम दिसंबर में होता है। सीटीईटी दिसंबर 2021 का रिजल्ट 9 मार्च 2022 को जारी किया गया था। इसमें चार लाख पैंतालीस हजार चार सौ सड़सठ अभ्यर्थी पास हुए थे। सीटीईटी परीक्षा पास करना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि बिना इस परीक्षा के पास किए कोई भी अभ्यर्थी केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय में निकलने वाली भर्ती के लिए आवेदन नहीं कर सकता है। सीटेट सर्टिफिकेट पहले सात वर्ष के लिए वैलिड होता था, लेकिन अब इसकी वैलिडिटी लाइफ टाइम के लिए कर दी गई है। सीटीईटी परीक्षा को पास करने के लिए किसी भी अभ्यर्थी को न्यूनतम योग्यता अंक हासिल करना आवश्यक है। सामान्य वर्ग के छात्रों को परीक्षा में कम से कम साठ प्रतिशत लाना जरूर है। वहीं अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के छात्रों के लिए यह न्यूनतम अंक पचपन प्रतिशत है। सीटीईटी एग्जाम में दो पेपर आयोजित किए जाते हैं। पहला पेपर कक्षा पहली से पांचवीं तक के लिए होता है, जबकि दूसरा पेपर कक्षा छह से आठवीं तक पढ़ाने के लिए आयोजित किया जाता है।